आज हम Baby Angarakha टॉप की drafting करना सीखेंगे। मेजरमेंट इस प्रकार है: full length fifteen inch, across back eight inch, chest eighteen inch. सबसे पहले हम लेंथ निकालेंगे। लेंथ निकालने का जो फॉर्मेट है हमारा, full length plus seam allowance plus turning. Full length हमारी फिफ्टीन इंच है, सीम अलाउंस आधा इंच, टर्निंग एक इंच। टोटल हमारा सिक्सटीन पॉइंट फाइव यानी साढ़े सोलह इंच। जब हम कपड़े पर cutting करते हैं तो इसी फॉर्मेट के अनुसार हम cutting करते हैं। सबसे पहले हम लेंथ लेंगे। ये हम फ्रंट पार्ट की लेंथ ले रहे हैं। ये यहां से यहां तक हमारी फुल लेंथ है। इसके बाद हम तीरे का नाप लगाएंगे। तीरा हमारा है आठ इंच, अक्रॉस बैक का हाफ चार इंच। लेंथ लाइन से अंदर की तरफ हम निशान लगाएंगे चार इंच पर तीरे का। ये यहां से यहां तक अक्रॉस बैक का हाफ बराबर चार इंच, यहां से यहां तक। उसके बाद आर्म होल लेंगे। आर्म होल के लिए अक्रॉस बैक का half plus half inch is equal to four point five, साढ़े चार इंच। साढ़े चार इंच हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। नीचे डाउन आएंगे साढ़े चार इंच। ये हमने यहां से यहां तक आर्म होल का निशान लगाया। चेस्ट लाइन लेंगे। चेस्ट लाइन निकालने का फॉर्मेट है chest divide by four plus one inch.
चेस्ट हमारी अठारह इंच है। अठारह इंच को चार से डिवाइड करने पर चार पॉइंट पाँच साढ़े चार इंच प्लस वन किया is equal to five point five यानी साढ़े पांच इंच। चेस्ट लाइन निकल करके आई हमारी साढ़े पांच इंच। इस लाइन से अंदर की तरफ चेस्ट लाइन का निशान लगाएंगे हम साढ़े पांच पर। जितना हमने चेस्ट पर लिया है उतना ही हम विड्थ पर लेंगे। विड्थ लाइन को चेस्ट लाइन से मिला देंगे इस प्रकार। ये हमारा फ्रंट है। बैक बनाने के लिए भी हमें बैक इसी प्रकार से जैसे हमने फ्रंट बनाया है उसी प्रकार हम बैक भी शो करेंगे। सबसे पहले हम बैक की लेंथ लेंगे। ये हमारी फोल्ड साइड है, यहां से यहां तक बैक लाइन हमारी फोल्ड साइड है। उसके बाद तीरा लेंगे, तीरे का हाफ करते हैं, अक्रॉस बैक का हाफ चार इंच। ये हमने यहाँ पे तीरे का निशान लगाया, यहां से यहां तक। आर्म होल साढ़े चार इंच। चेस्ट लाइन जितनी हमने फ्रंट में ली है ये यहां से यहां तक उतनी ही हमने यहाँ पे बैक में ली। विड्थ भी जितनी हमने चेस्ट ली उतनी ही हम यहाँ पे बैक विड्थ लेंगे और इसको मिला देंगे। ये हमारा बैक है। उसके बाद हम फ्रंट नेक की विड्थ निकालेंगे, नेक विड्थ निकालेंगे और अंगरखा में हम फ्रंट में राइट हैंड साइड एक्स्ट्रा आते हैं और लेफ्ट हैंड साइड में हमारा आधा इंच का हम सीम अलाउंस ही रख के चलते हैं। तो सबसे पहले हम फ्रंट राइट पार्ट के बारे में बात करेंगे।
जो हमारा फॉर्मेट है उसी हिसाब से हम राइट पार्ट को बढ़ा के लेंगे। चेस्ट डिवाइड बाय टेन, जितनी भी आपकी चेस्ट है उसको डिवाइड करना है टेन से plus half inch. Eighteen inch हमारी चेस्ट है, एटीन इंच को टेन से डिवाइड किया तो पौने दो हमारा पौने दो इंच प्लस हाफ इंच हमारा टू पॉइंट थ्री, दो इंच थ्री पॉइंट निकल करके आता है। हम राउंड फिगर में इसको ढाई इंच भी ले सकते हैं, दो इंच तीन पॉइंट। ये जो हमारी फ्रंट लेंथ है इससे हमें बाहर की तरफ आना है टू पॉइंट थ्री, इसको हम राउंड फिगर में ढाई इंच भी कर सकते हैं। ये हमें यहाँ पे बाहर की तरफ आके लेंथ लाइन पर ये निशान लगाना है। लेंथ हमें उतनी ही रखनी है, सिर्फ विड्थ हमें बढ़ानी होती है। आपकी चेस्ट कोई भी हो उसको टेन से डिवाइड करने पर जो निकल के आएगा राइट साइड आपने बढ़ा लेंगे। ये हमारी राइट साइड है। लेफ्ट साइड में सिर्फ आधा इंच ही हम रखते हैं इसकी ओवरलैपिंग के लिए। अब यहाँ पर हम नेक विड्थ की बात करेंगे। नेक विड्थ हमारी है चेस्ट डिवाइड बाय ट्वेल्व, एटीन को ट्वेल्व से डिवाइड करने पर डेढ़ इंच। ये जो हमारी लेंथ लाइन है इस लेंथ लाइन से डेढ़ इंच हम अंदर आए और ये हमने निशान लगा दिया। नेक लेंथ के लिए chest divide by twelve plus one inch is equal to two point five, ढाई इंच। नेक लेंथ हमारी ढाई इंच निकल करके आई और इसको हम किसी भी शेप में हम इस तरीके से मिला देंगे। ये मिलाने के बाद तीरा डाउन करेंगे हम। ये हमारा यहाँ पर डेढ़ इंच आया था और लेंथ हमारी निकल करके आई थी टू पॉइंट फाइव, ढाई इंच। ये जो हम आगे गए हैं, ये हम गए हैं चेस्ट डिवाइड बाय टेन, ये हम ढाई इंच भी या फिर टू इंच भी आगे आ सकते हैं। यहाँ पर हम चेस्ट डिवाइड बाय टेन आगे की तरफ आए थे, ये यहाँ से यहाँ तक, और इसको हमने यहाँ पे लाके मिला दिया था। तीरा डाउन करना है, आधा इंच तीरा डाउन करना है।
नेक की विड्थ से लाके मिला देना है। ये जो हमारी लेंथ बची आर्म होल की, इसका हाफ करेंगे, हाफ करके आधा इंच अंदर आएंगे और इसकी हम शेप करेंगे। इस प्रकार हम चेस्ट लाइन से शेप करते हुए इसको मिला देंगे। यहाँ पर हम आधा इंच डाउन आए थे, आधा इंच ही हम अंदर की तरफ शेप करने के लिए आए थे। ये हमारी chest divide by four plus one inch is equal to साढ़े पांच इंच। साढ़े पांच इंच ही हमने यहाँ पे विड्थ रखी हुई, जितना हमारा चेस्ट। अगर हमारे पास विड्थ का मेजरमेंट होता तो हम यहाँ पर उसी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम विड्थ लेते हैं। इसी प्रकार हम बैक नेक विड्थ फ्रंट हमने यहाँ पर वन पॉइंट फाइव लिया तो वन पॉइंट फाइव पे हमने यहाँ पे बैक विड्थ पर निशान लगाना है। लेंथ अपनी इच्छा अनुसार या कम ज्यादा कर सकते हैं। हम यहाँ पर एक इंच डाउन लगाएंगे और इसकी शेप कर देंगे। एक इंच लेंथ लिए हमने और डेढ़ इंच विड्थ ली है। विड्थ हमें फ्रंट के अकॉर्डिंग ही लेनी है। बैक डाउन हमने यहाँ पे आधा इंच किया। ये बैक डाउन फ्रंट के हिसाब से ही हम करते हैं, जितना हमने फ्रंट में किया उतना ही हमने यहाँ डाउन किया और इसको यहाँ पर मिला दिया। ये भी हमने आधा इंच ही लेना है यहाँ पर। ये करके इसकी शेप करेंगे, जैसे हमने फ्रंट आर्म होल की की है उसी प्रकार चेस्ट लाइन से इसको मिला देंगे। ये हमारा फ्रंट में जो दो पार्ट होते हैं, ये लेफ्ट पार्ट है यहाँ से यहाँ तक, और ये जो हमने बढ़ा के लिया है ये हमारा राइट पार्ट है। ये फुल लेंथ है यहां से यहां तक। एक चीज का आपको ध्यान रखना है, जो लेफ्ट पार्ट है उसमें हम एक्स्ट्रा यहाँ पर ऐड कर सकते हैं पहले ही, और अगर हमें बाद में करना है तो आधा इंच हमें यहाँ पे जो हमारी चेस्ट लाइन निकल के आई उससे हम आधा इंच एक्स्ट्रा लेफ्ट में लेंगे और चेस्ट का डिवाइड टेन करके राइट को बढ़ाते हुए लेंगे। ये हमारा Baby Angarakha टॉप की drafting बनकर तैयार है।